teen manthric part six B.
Teen manthric part seven B.
Pingal, मैं अब फिर से इस नदी का जल सुखा रहा हूँ। आज फिर तुम्हें महामाया की समाधि में प्रवेश कर उस छोड़े हुए काम को पूरा करना है। मार्ग के सभी खतरों को तुम भली भांति जानते हो। तुम्हें क्या क्या सावधानी बरतनी है, यह बताने की शायद अब विशेष आवश्यकता नहीं है। उन्हें तुम साफ साफ जानते ही हो। पिंगल ने बड़े उत्साह और दृढ़ निश्चय के साथ कहा, ऐसा कोई आवश्यकता नहीं है। पिछली बार जो मार पड़ी उसके घाव अभी तक भरे नहीं है। उनके सारे दाव पोछों को अब मैं जान गया हूँ। अब मैं महामाया के शिष्यों और उनके मायावी दौत्यों की अच्छी तरह खबर लूँगा। आप निश्चिंत रहे। पद्मपाद समाधि स्थिति हो नदी का जल सुखाने के लिए मंत्र जाप करने लगा। थोड़ी ही देर में मंदिर का शिखर दिखाई पड़ा। पिंगल निर्भय होकर मंदिर के प्रथम द्वार की ओर बढ़ा। प्रथम द्वार पर फुफकारते हुए नाग पर जैसे ही पिंगल ने हाथ लगाया, नाग निष्प्राण होकर नीचे गिर पड़ा। तभी किवाड़ों के पीछे से एक भयंकर आवाज़ सुनाई पड़ी। मेरा नाम पिंगल है और मैं अवंती नगर का मछुआरा हूँ। इस प्रकार अपना परिचय देते हुए पिंगल ने किवाड़ों को खोल दिया। किवाड़ खुलते ही एक पर्वतकार दैत्य तलवार लहराते हुए सामने आया और उसने पिंगल को अपनी गर्दन झुकाने का आदेश दिया। पिंगल ने निर्भय होकर उसकी आज्ञा का पालन किया। इस पर वह पर्वताकार दैत्य धम से जमीन पर गिर गया। इसमें आश्चर्य की बात कुछ भी न थी, क्योंकि यह सब वैसे ही हुआ जैसे एक बार पहले हो चुका था। पिंगल एक एक करके पहले जैसे ही पांच द्वारों को बड़ी आसानी से पार कर गया, लेकिन छठे द्वार पर पहुंचते ही एकदम ठिठक गया। वहाँ उसकी माँ रो रो कर कह रही थी, बेटा तुम यह खतरा क्यों मोल रहे हो, वापस चलो। पद्मपाद जानबूझकर तुम्हारी जान लेने के लिए यह सब कर रहा है। पिंगल अपनी माँ को वहाँ देखकर हैरान था, लेकिन पिछले अनुभव से वह समझ गया कि यह सब झूठी माया है। यह सब उसी दैत्य का कारनामा है जिसने उसे पद्मपाद बनकर धोखा दिया था। हो ना हो वही उसकी माँ बनकर लक्ष्य से उसे भटकने आया है। इसलिए उसने दृढ़तापूर्वक कहा, मैं जानता हूँ तुम कौन हो। पिछली बार पद्मपाद बनकर धोखा दिया था, अब मेरी माँ का रूप बनाकर मुझे धोखा नहीं दे सकते। मेरे रास्ते से हट जाओ। इस प्रकार कहते हुए पिंगल ने पास रखी हुई एक तलवार उठा ली और उस स्त्री की ओर झपटा। वह पिशाचनी चीखती हुई अदृश्य हो गई। पिंगल खिलखिलाकर हंस पड़ा। तलवार वहीं फेंक कर वह छठा द्वार भी पार कर गया।
सामने एक रेशमी पर्दा हवा में फड़फड़ा रहा था। झीने पर्दे के पीछे से एक सुंदर आसन दिखाई पड़ा, जिससे चमचमाती किरणें निकल रही थी। पिंगल बेधड़क रेशमी पर्दों को हटाकर भीतर चला गया। चमकीले वस्त्रों और मणिमाणिक्यों से चमक चमकते सिंहासन पर महामाया इस प्रकार बैठा था मानो वह ध्यान कर रहा हो। पिंगल के मन में पल भर के लिए यह संदेह हुआ कि कहीं महामाया जीवित तो नहीं है, लेकिन तुरंत वह समझ गया कि सत्य क्या है और अब उसे क्या करना है। वह सांस रोककर एक एक कदम बढ़ाते हुए महामाया के पास गया। उसकी नज़र महामाया के दाएं हाथ की उंगलियों पर पड़ी। उसकी अंगूठी से सूर्य के समान किरणें निकल रही थी। वह चमक रहा था। पिंगल ने निर्भय होकर महामाया के दाएं हाथ की अंगुली से अंगूठी निकाली। अब उसे दो चीज़ें और लेनी थी। वज्रखचित मूठ वाली छुरी महामाया की कमरे से लटक रही थी। पिंगल ने उसे भी निकालकर अपनी कमर में बांध लिया। अब उसे सिर्फ भूगोल लेना था। सोचने लगा कि वह कहाँ रखी हुई होती है। पिंगल ने चारों ओर नज़र दौड़ाई। उसे एक कोने में कुछ सीढ़ियाँ दिखाई पड़ी। उन सीढ़ियों के नीचे एक ऊंची मेज पर चांद के समान चमकता सा भूगोल दिखाई पड़ा। पिंगल ने उसके समीप जाकर उसके अंदर झांका। उसे यह देखकर बड़ा आश्चर्य हुआ कि इस भूगोल में न सिर्फ भिन्न भिन्न देश और उनकी सीमाएं अंकित है, बल्कि वहाँ के लोग भी उसमें दिखाई पड़े। उसने वह भूगोल वहाँ से उठा लिया। उसे वहाँ से अब तीनों दुर्बल चीज़ें मिल चुकी। उसने अंतिम बार महामाया और उसके सिंहासन पर नजर डाली और बाहर निकल आया। तभी उसके कानों में मधुर संगीत के साथ यह आवाज़ आई, शाबाश पिंगल, तुम्हारा साहस, पराक्रम और बुद्धि प्रशंसनीय है। पिंगल को ऐसा लगा जैसे महामाया बोल रहा हो। उसने मुड़कर महामाया की ओर एक बार फिर देखा, लेकिन उसमें वास्तव में कोई चेतना न थी। वह मरा हुआ सा दिखाई दे रहा था। पिंगल सभी द्वारों को पार करता हुआ वापस बाहर निकल गया। पद्मपाद वह उसकी प्रतीक्षा कर रहा था। पिंगल को देखते ही उसका चेहरा खिल उठा। वह खुशी से तालियां बजाता हुआ बोला, पिंगल, अब हम विश्व विजयी हो गए हैं। इस संसार में हमें अब पराजित करने वाली कोई शक्ति नहीं है। उसी समय अचानक चारों दिशाओं को कांप देने वाला एक धमका हुआ और नदी के गर्भ से ताड़ वृक्ष की ऊंचाई के बराबर जल की तेज धारा फूट पड़ी। पद्मपाद यह देखकर भयभीत हो गया और भय से दो चार कदम पीछे हट गया। पिंगल की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। कहानी और है।